अरे उसको निकाल उसको बाहर रहा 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 है नमस्कार मेरे दोस्ता भी मिल्क मिल्किंग कर रहा है दूद निकल रहा है बगरी का खाना खाना है ना अभी अदर नोट lakaran रोटा कर रोटीוש आइसे दूद बखरीं का निकाल के खाते हैं हरदीना यहीं रिवाया हर रिवार हमारा यही प्राम रहता है कि सब्ज ना खाए देसे वह रिफैंट- एल का आलक आलक सब्जी रहता है वो इतना पावरम्फ पॉल दो नीसका इसका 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 यह आजया स्थानी नसली इसका निकालेंगे यह बहुत आच्छा नसले इसका देलूद कैसा निकलता हो उसका दो त्मारा मोन निकावनो बैटा इसका कौन सा ही काम तोड़ा हाले की सिस्टम ही है दोगा हम आप भी कीती में आइसे चराने के टाइम दुपार का टाइम हो गए ना तो दुपार के टाइम आप भी सब्जी नहीं है जैसे मैं सब्जी तो लाता है नहीं जैसे कम वो तील वाला यह रिफाइंड जैसे तिल सब्जे घटिया तिल कर बनी रहती इसले मैं ज्यादा कम सब्जी खाने के कुछ चीछ करता हूं घर का अपर और वह सो फ़्याएं वाला नमग्निन खाना चाहिए वाइडून वाला नमग्नि रहता है तो इसले अच्ञता दोपार की टाइम और शाम को वैसे में कहा धाते नहीं है स्याम को स्रिफ एक ग्लास जैसे एक आधा लीटर तक गरम करने का पानी और वही पानी पिलेंगा लेने का सुब्स आरव दो पार को वही दो टायम घाना खाते हम इसलिए आभी आईसे हम दूद का मजा लेते हैं ना उसमें पानी डाला रहे था ना तुसमें थोड़ा कुछ गरम किया रहे घुज़ा अब निकलना है और निकलना निकालना जैसे इतना निकलता है थोड़ा दिरे से न कि अच्छा मिलकिंग करते नव कि छो रवा वारिद मिलकिंग करता है वह वह आच्छा पश्ष्ष हुआ थाज अब यह बस हो गाई है राच्छा मिल्कें किया वह दूधने गाला चो रहे हैं यह लाइक करो बोलो उनको लाइक आइसाथ करो नहीं लाइक हाहा आइसा लाइक करो बोल रहे तु ओगे मिलें गा ऐसे वीडियों में लाइक आवर सब्साहर करें रामकृष्णारी